हेलो बच्चों स्वागत है आप सभी का आपके अपने online learning platform नीच शास्त्र पे आज मैं बात करने जा रहा हूं बच्चों एक project था जो आज से एक डेर साल पहले government ने उसका road map तयार किया था उत्तर प्रदेश सरकार ने एक project का road map तयार किया था उत्तर प्रदेश में government medical colleges को बढ़ाने के लिए तीन phases में यह project था बच्चों phase 1, phase 2 और phase 3 phase 1 का जो project था उसमें आपको मैं बता रहा हूं कि इस district में बस्ती, फैजाबाद, फिरोजाबाद, साजहापूर और बहराईच यहाँ पे medical college खोलने का proposal था और आपको एक चीज़ बता देता हूं, phase 1 complete है, उसका batch जो है वहाँ पे चालू हो चुके है, ठीक है, वहाँ पे batches start है, यहाँ पे MBBS की पढ़ाई शुरू हो चुकी है, आगी मैं बताता हूं बच्चों जो phase 2 था, जो आप लोगों से direct related करता है, जो बच्चे इस साल नेट का paper देना चाते हैं, और उत्तर प्रदेश राज जिसे belong करते हैं, phase 2 में जो अभी चल रहा है project, मतब complete हो चुका है college, और जैसे कुछ हमारे internal sources से पता चला है, कि वहाँ पे जयार लोगों की निक्ती हो चुकी है, मतब जयार बच्चों वहोते हैं, जो आप लोगों को practicals वग functional होंगे, वहाँ पे admission लिया जाएगा, उत्तर प्रदेश में, उन medical colleges में admission लिया जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, नाम बता रहा हूँ, district का जहां पे ये medical colleges खुल रहे है, एटा एक जगा है, बच्चों पस्चमी उत्तर प्रदेश, रोयल खंट के पास पढ़ता है, हर medical college खुल रहा है, ठीक है, अगला है देवरिया और गाजीपुर और मिर्जापुर, इसमें से देवरिया और गाजीपुर ब्यार वाटर से सटे हुए, और मिर्जापुर जो है बच्चों, वो तो आप लोग सब जानते ही होंगे, ठीक है, तो इन जो districts हैं, इसमें इस साल से medical की पढ़ाई स्टार्ट हो रही है, मतब अगर, मतब इसमें मैंने कितने district के नाम लिए, एक, दो, तीन, चाल, पांच, छे, साथ, आठ, मिनिमम आठ सो सीट, क्याकि मिनिमम क्राइटेरिया है, MZI का कि 100 सीट होनी चाहिए, मैकसिमम 200 तक आप रखेंगे, ठीक है, तो 100 सीट मिनिमम अगर है, तो 800 सीटें इस साल से बढ़ेंगी, और जल्द ही ये चीज़ आपको ऑफिशियल होते हुए दिख जाएगी, अब बात करते हैं, उन बच्चों की जो क्लास 11 में है, या क्लास 10 में है, और medical field में आगे बढ़ना चाहते हैं, नीट इंटरेंस की preparation करना चाहत है, वो थोड़ा सा पिछले जीलों में आता है, वहाँ पे भी medical college कोला जा रहा है, लखीमपुर, खीरी, चंदॉली, बुलन शहर, सोन भद्र, पिली भीद, और या, कानपुर दिहार, कौसांबी और अमेठी, अमेठी में अभी तक कोई medical college नहीं था, इन states में, इन districts में बच हो जाए, तो मैं आपको बता रहा हूँ कितने district होए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौट, फोर्टीन त डिस्टिक ये, और साथ मैंने, आठ मैंने आपको पहले बताए, ठीक है, तो कितने बाईस सो सीटे, दो से धाई साल के टाइम स्पैन में बढ़ने की संभावना है उत्तर प्रदेश में, तो इसकी वज़ा से cut-off को थोड़ा सा लो जाने की possibility है, मैं ऐसा नहीं कोँगा, कि लो जाएगा ही, क्योंकि अकर बच्चे बढ़ जाते हैं, माली जे सीटे बढ़ी बाईस सो, अब बच्चे तो उसका ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बड़ी वी सीटों का, तो यह हमारा information था बच्चों, यह जो project चल रहा था, कई सालों से project चल रहा था, यह project अब थोड़ा थोड़ा अपने destination की तरफ पहुच रहा है, दो phases लगबाग complete है, तीसरे phase पे काम चल रहा है, बहुत य इनिशियेटिव था, government का, और इस phase को, और speed up किया गया है, इस second wave के बाद, क्योंकि आप सबको पता है, कि जो second wave आया, लोगों ने कितने अपनों को खोया, और इसकी वज़ा से, कितनी problem आई, medical facilities में कमी होने की वज़ा से, तो इसकी वज़ा से, इस project को थोड़ा boost up किया गया speed इसकी पढ़ाई गई है, तो बचों, और जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारा need 2021 के लिए free crash course, life classes, आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगी, तो जरूर उसको जाके चेक करें, हमारे चैनल को subscribe करें, हमारे वीडियो को जादा से जादा like करें, share करें, मिलते है आपको अगली वीडियो में और ही अच्छी information के साथ धन्यवाद